नमस्कार दोस्तों, आपके अपने vedic astro life YouTube channel पर स्वागत है। दोस्तों, आज हम आपको बताने वाले हैं मार्च 2024 का महीना आपके लिए कैसा रहेगा। मेष राशि वाले जातकों का मार्च 2024 में आपको अपने जीवन में क्या सुधार देखने को मिलेंगे और आपको कहाँ सावधानी बरतनी है। दोस्तों, सबसे पहले हम आपको बताएंगे कि आपका स्वास्थ्य कैसा रहेगा, आपका वैवाहिक जीवन कैसा रहेगा, प्रेम प्यार कैसा रहेगा, पढ़ाई लिखाई कैसी रहेगी, नौकरी कैसी रहेगी, आपका व्यापार कैसा रहेगा, आपका भाग्य साथ देगा कि नहीं, आपकी मनोकामना पूर्ण होगी या फिर अधूरी रह जाएगी, विदेश से आपको किस प्रकार के लाभ देखने को मिलेंगे। तो दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल में नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और घंटी के बटन पर क्लिक कीजिए ताकि हमारी वीडियो आपको सबसे पहले प्राप्त हो। दोस्तों, इस वीडियो में हम आपको संपूर्ण जानकारी देंगे। दोस्तों, वीडियो को अंत तक जरूर देखें ताकि इसमें कही गई बातें आपको अच्छे से और स्पष्ट समझ में आ सके। तो पहले हम बात करेंगे कि मार्च 2024 में मेष राशि वाले जातकों की कुंडली में कौन से ग्रह कहाँ बैठे हुए हैं और आपको किस प्रकार के रिजल्ट देंगे। तो सबसे पहले हम देवगुरु बृहस्पति की बात करें जो कि आपके फर्स्ट हाउस में मेष राशि में विराजमान हैं, ट्वेल्थ हाउस में राहु विराजमान है, इलेवेंथ हाउस में शनि, सूर्य, बुध और टेंथ हाउस में मंगल, शुक्र, केतु आपके सिक्स हाउस में विराजमान है कन्या राशि के साथ। दोस्तों, मंगल 15 मार्च को इलेवेंथ हाउस में चले जाएंगे और सूर्य आपके ट्वेल्थ हाउस में चले जाएंगे। तो अब हम बताएंगे कि ग्रह आपको कैसे परिणाम देंगे। तो स्वास्थ्य के बारे में आइए जान लेते हैं। तो यहाँ पर आपका स्वास्थ्य तो अच्छा है, लेकिन पेट की समस्या हो सकती है, वो भी कब? 15 मार्च के बाद आपको पेट की समस्या होगी। जब सूर्य आपके बारहवें घर में जाएंगे तब आपको यहाँ पर पेट से जुड़े दिक्कत होंगी, बाल झड़ने की समस्या हो सकती है, आंखों में दिक्कत हो सकती है और सिर दर्द की समस्या हो सकती है। यहाँ पर थोड़ा सा मानसिक तनाव भी रहेगा। बात करते हैं कि आपका पढ़ाई लिखाई कैसी रहेगी मार्च 2024 में? तो यहाँ पर बता दें कि आपकी जो पढ़ाई है वो अच्छी रहने वाली है। अगर आप पढ़ाई से जुड़े कोई भी निर्णय लेते हैं या फिर पढ़ाई से रिलेटेड कोई काम करते हैं तो आपको अच्छे रिजल्ट मिलेंगे, या फिर विदेश जाना चाहते हैं तो जा सकते हैं, लेकिन 15 मार्च के बाद कोई भी काम करिएगा, अन्यथा आपका काम रुक सकता है। यहाँ पर बता दें कि मेष राशि वाले जातकों के लिए संतान योग भी बने हैं, तो संतान से जुड़े कोई ना कोई खुशखबरी की प्राप्ति आपको मिलेगी। प्रेम प्यार की बात की जाए तो यहाँ पर प्रेम प्यार में वाद विवाद रहेगा, लेकिन 15 मार्च के बाद आपको अपने प्रेम प्यार में ज़्यादा ध्यान देना है, क्योंकि यहाँ पर अधिक लड़ाई झगड़े के चांस देखे जा रहे हैं। बात की जाए मेष राशि वाले जातकों का वैवाहिक जीवन कैसा रहेगा, तो दोस्तों यहाँ पर बता दें कि आपका वैवाहिक जीवन बहुत ही ज़्यादा शानदार रहने वाला है, क्योंकि देवगुरु बृहस्पति की दृष्टि आपके सेवंथ हाउस में पड़ रही है। और कहते हैं जहाँ भी देवगुरु बृहस्पति की दृष्टि पड़ रही है, हजार बुराइयां भी रहेंगी तो वो ठीक कर देंगे, वहाँ पर चीज़ों को कम करने की कोशिश करेंगे। तो ये चीज़ें आपके लिए अच्छा रहेगा, वैवाहिक जीवन अच्छा रहेगा। और जो जातक सिंगल है, मेष राशि वाले जातक, अगर आप विवाह करने के लिए सोच रहे हैं तो बिल्कुल कर सकते हैं। अगर आपके घर में रिश्ता नहीं आ रहा है या फिर देखने जा रहे हैं तो आप जा सकते हैं, यहाँ पर आपको सफलता की प्राप्ति होगी। 20 मार्च से 25 मार्च तक थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा, क्योंकि सूर्य आपके बारहवें घर में चले जाएंगे, तो यहाँ पर हस्बैंड वाइफ के बीच में लड़ाई झगड़े हो सकते हैं, बेडरूम में दिक्कतें देखने को मिलेंगी, लड़ाई हो सकती है। तो इसलिए थोड़ा सा आप अपने वैवाहिक जीवन पर विशेष ध्यान दीजिएगा 20 से 25 मार्च के अंदर। व्यापार की बात की जाए तो दोस्तों यहाँ पर बता दें कि आपका व्यापार बहुत ही शानदार रहने वाला है। 15 मार्च के बाद आपको विदेश से ज़्यादा लाभ देखने को मिलेंगे। अगर आप इंपोर्ट एक्सपोर्ट का कार्य करते हैं तो आपको अच्छे लाभ देखने को मिलेंगे। और साथ ही बता दें कि धन की स्थिति काफ़ी अच्छी रहने वाली है। जो मेष राशि वाले जातक नौकरी कर रहे हैं तो यहाँ पर आपकी नौकरी तो अच्छी रहेगी, अच्छी चलती रहेगी, लेकिन बता दें कि आपका मन जो है तो वो नौकरी में नहीं रहेगा। जैसे आप पहले मन लगाकर काम करते थे तो वैसे इतना मन नहीं रहेगा आपको अपने काम के प्रति। तो ये चीज़ें देखी जा रही। बाकी आपका नौकरी अच्छा रहेगा, आपको अच्छे रिजल्ट भी देखने को मिलेंगे। और 15 मार्च के बाद आपको प्रमोशन भी देखने को मिलेंगे अपने नौकरी में। यहाँ पर बता दें कि पारिवारिक जीवन में वाद विवाद की स्थिति रहेगी, तो यहाँ पर थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा। और 15 मार्च के पहले अगर आप भूमि भवन लेना चाहते हैं या फिर वाहन का सुख लेना चाहते हैं तो आप बिल्कुल ले सकते हैं, खरीद सकते हैं। अगर उसके बाद लेते हैं तो फिर दिक्कत जाएगी, तो फिर आपका काम भी रुक सकता है और या फिर उस चीज़ को करने के बाद आप पछताएं या फिर फंस सकते हैं। तो इसलिए आप 15 मार्च के पहले ही ले लें। तो दोस्तों, यदि आप सभी को हमारी वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर कीजिए।